हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपकी डेट शीट के बारे में। तो दोस्तों, IGNOU ने आपके जो न्यू टेंटेटिव डेट शीट है इसका न्यू अपडेट जारी कर दिया है। इससे पहले आपकी जो डेट शीट है इसका जो अपडेट था वो 4 सितंबर को आया था। इसका जो न्यू अपडेट है वो आज के दिन आपका आ चुका है। जैसा कि आप यहाँ पर IGNOU के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे, जब आप डेट शीट डाउनलोड करेंगे तो डेट शीट डाउनलोड करने के लिए आपको IGNOU की वेबसाइट पर आना है, यहाँ पर डाउनलोड के ऑप्शन पर आना है। इसके बाद आपको यहाँ पर सबसे नीचे जाना है, यहाँ पर डेट शीट नजर आएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जब आप डेट शीट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ऑनलाइन प्रोग्राम और आपके ओडीएल प्रोग्राम दोनों के लिए आपको डेट शीट मिल जाएगी। ऑनलाइन प्रोग्राम के लिए 18 सितंबर का न्यू अपडेट आया है और यहाँ पर ओडीएल प्रोग्राम के लिए 19 सितंबर को ये आपकी न्यू टेंटेटिव डेट शीट जारी की गई है। तो यहाँ पर आप यहाँ पर देखेंगे ऑनलाइन प्रोग्राम के लिए आपकी जो डेट शीट है ये 18 सितंबर को यहाँ पर जारी की गई है। यहाँ पर ये जितने भी ऑनलाइन प्रोग्राम के स्टूडेंट्स हैं यहाँ पर अपनी डेट शीट डाउनलोड करके देख सकते हैं कि आपका जो एग्जाम है वो किस दिन है। इसके बाद जितने भी ओडीएल मोड के स्टूडेंट्स हैं ये सेकंड नंबर पे 19 सितंबर को आपकी न्यू टेंटेटिव डेट शीट जो है वो जारी की गई है। ये आपकी थर्ड डेट शीट है। यहाँ पर इससे पहले भी दो डेट शीट जारी की है IGNOU ने। ये 19 सितंबर को आपकी टेंटेटिव डेट शीट का थर्ड अपडेट जारी किया गया है। यहाँ पर सबसे पहले तो आपको ये बताया गया है एग्जाम फॉर्म है वो 1 सितंबर से चालू हो गए हैं। आपके जो एग्जाम है वो आपके एक दिसंबर से आपके 1 दिसंबर से होने वाले हैं और जिसके भी एग्जाम क्लास होते हैं तो आप IGNOU को मेल कर सकते हैं। अगर जिस भी स्टूडेंट्स का एग्जाम जो है वो क्लास हो रहा है तो यहाँ पर आपको मेल आईडी भी दी गई है। मेल आईडी पर मेल करके आप बता सकते हैं कि आपका एग्जाम जो है वो क्लास हो रहा है। इसके बाद यहाँ पर ये एग्जाम की डेट दी गई है, तो यहाँ पर आप अपने एग्जाम की डेट चेक कर सकते हैं कि आपका जो एग्जाम है वो किस दिन होना है। बाकी आपकी जो फाइनल डेट शीट है तो अभी आपकी फाइनल डेट शीट नहीं आएगी क्योंकि अभी आपके बहुत सारे एग्जाम की डेट चेंज होगी, क्योंकि जिन भी स्टूडेंट्स के एग्जाम क्लास होते हैं तो उनकी डेट चेंज की जाती है। इसलिए आपकी फाइनल डेट शीट जो है वो लगभग एग्जाम से एक महीने पहले, यानी कि वही हम कह सकते हैं अक्टूबर लास्ट तक आपके अभी और अपडेट आने बाकी हैं। तो दोस्तों यहाँ से आप अपने जो डेट शीट है वो डाउनलोड करके चेक सक, कर सकते हैं कि आपके एग्ज़ाम क्लास तो नहीं हो रहे हैं या फिर आपका एग्ज़ाम किस दिन है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।